हेलो दोस्तों नमस्कार सभी को कैसे आप सभी स्वागत आपका माई विलाउग चैनल पर आज मैं बगीचा गूमने गया था आपना देखिए यहाँ पर कितने बड़े बड़े पेड़ लगे हुए कितने बड़िया कटल के फल लगे हुए है साथ में आम का बगीचा है अमुरूत का बगीचा है देख सकते हैं आप जिसको भी घूमना है आई यह घूमिये अब का सीजन चल्ला का सीजन चल्ला है का वे खाई यह अगर देखिए पूरा वीडियो दिखाता हूं तब तक चैनल को सब्सक्काइब करिए यह हमारे खेत पर अर्वी लगी हुई है आप लोग जानते हूं यह अर्वी के पेड़ है यह देखिए यहाँ साप रहते थे और भी आपको आगे एंटेस्टिक वीडियो दिखाता चलूँगा बगेचे की सारी खुप्सूरती दिखाओंगा है यह मैं अर्वी के खेतों में गुम रहा हूँ आम के और अम्रूत के बगीचे में लेकर जा रहा हूं, यह अम्रूत का बगीचा है यहां पर, अम्रूत का काफी बड़ा बगीचा है यहां पर, और कुछ आम के भी पेड़ लगे हुए है, आप देख सकते हैं, जिसको भी गुमना है दोस्तों आ सकते हैं, अभी आम का सीजन असलील्ट का प्रस्थी खाने को मिल सकते हैं, अमुरूत का जुटी जब चलनी रहा है, अमुरूत का सीजन सर्दियों में आएगा आजे ये दोस्तों यहां पर भी कठल के पेड़ लगे हुए है और कठल के फल भी अभी उसमें लगे हुए है कठल का भी सीजन चल ला है दोस्तों कि एक समस्तों इसे बाव भी कुझेओं किकिने कितने सवे कठल के फल लगे हुए है यहां पर आमके मेंegeं बिदेटि लगे हुए हैं जिसम स्वें काफी आम लगे हुए है देख सकते हैं आप आए दोस्ते वलीचा कुमाय सभी को वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना लास्ट में और भी आपको वीडियो इंट्रेस्टिक लगेगी देखते चलिए दोस्ते कि यह आम का पेड़ लगा हुआ है काफी फल लगे हैं इसमें बहुत बड़ा पेड़ है इसके दीगे कितने पक्षोड रहे हैं को यह बगेरा चोटे-चोटे जब पक्षी आप देख सकते हैं गर्मियों में कितना हरा बड़ा बगी चाह है हमारा कि दोस्त यह बहुत आप देख सकते हैं अभी आम का शीजन चला है तो आम भी आए खाईए तो और के भी घर पर ले जाए यह आम का पेड़ लगा हुआ है आप बाई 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 दोस्तो थैंक यू